तो हाई दोस्तो जलपरी SFC ये YouTube चैनल में आपका सौगत है आज हम आपको पापदा फिश के बारे में कुछ इंफर्मेशन देने वाले हैं दोस्तो तो जरूर वीडियो देखें द्यान से और पूरा देखिए और वीडियो पसंद आए तो चैनल सस्क्राइब कीजिए बेल आ और आगे से थोड़ी मूटी रहती है और ये नीचे से वाइट और उपर से ब्लैक और ये नीचे से वाइट रहती है और ये नीचे से थोड़ी रेड रेड कलर में रहती है इसके दो काटे हैं दो काटे और ये चमकने में बहुत चमकती है इस लाइट की प्रकाश में दोस्तो इंदर रिए रहते ये रेड रहते है दोस्तो बोर नर्मल और ज्याद्स काली रहते थोड़ी समझो ख़राब मश्ली है दोस्तो ये हमेशा रएड़ी रहते ताजी मश्ली की और ये लाल र्सटरी दिखती इसमेंolds मुष्व टीमे एक तो कली पानी की काली तीए और पानीगी अपने लाल और अपने सपहेद आती स्पहे और इपका ठें가지 को और यह उपर growing 1990 to die यह उपर से काली और कि सिस्थी फूछे दोश्टो एपने तो यह को यह जश्री कि पीशेई दोस्तों अगstoffi तो दोस्तो ये सका मूँह है मुँह में थोड़े थोड़े होडे नुके लें दोखे बार आर एक बार इस दॉसको अंदर से रही पर ये दू मुछें दूस्तो ये इसकी जुबा में दोस्तो इससे उँ कॉति है ये मसल्य खाने में cooling में जैसे कि बेर जाल रहा है आनि में इसके काटे दोस्तों यह दो काटे दोस्तों यह जब आदने को चुपता है तो बहुत दर्द दोस्तों और चुबा तो आदमी ने वह जाद जिस जगह चुबा है वहाँ खुन निकाल लेना दोस्तों क्योंकि यह बहुत दर्द करता है दोस्तों बाद में इसकी पू पुरी वाइट वाइट चम किल देती दोस्तो तो इसका नाम है दोस्तो पाबदा ये पाबदा दोस्तो फीश ये गावरार मची दोस्तो ये स्विब डाइसो ग्राम तक बढ़ती है दोस्तो उसके उपर ये बढ़ती है नहीं डाइसो दोस्तो और जैसे की इसका में साइज है बहुत सारी मसलिया दोस्तों अब यह पेकिंग होके बाहर जाएंगी दोस्तों देखें दोस्तों प्रेवाइड और डेड दिखते ही दोस्तों उपर से ब्लैक तिंग कलर दोस्तों इस मशली में तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और जैसे आप हमारे चैनल को अब और हम और भी सारी मशलियों के डिटेल्स में आपको बताएंगे दोस्तों तो जरू चैनल के सब्सक्राइब करिए दोस्तों लाइक करिए और शेर करिए दोस्तों तो जैस तो बस आज के लिए इतना ही मिलते ही किसी नेक्ट वीडियो में जैहिन